दोस्तों इस टाइप के कुश्यन को कैसे सोल करें जब आपको दो नंबर का LCM गिवन है HCF पूछ लिया जाए या HCF दे रखा है और LCM पूछ लिया जाए तो बिल्कुश सिंपल है दोस्तों आप एक बात याद कर लो या इसको समझ लो कि product of two numbers, product of two numbers equal to रहता है दोस्तों product of their HCF and LCM तो यहाँ पे आपको two numbers कौन से दे रखा हैं देखो 126 and 315 दे रखा है इसी के साथ आपको यहाँ पे क्या given है if the LCM of 630 दे रखा और पूछा क्या है दोस्तों यहाँ पे find the HCF बिल्कुल सिंपल है बस सोर हो गया यहाँ पे आगे अपना mathematics लगाना है mathematics क्या कहता है बराबर के इस साइड यहाँ कोई संख्या multiply में है दूसरी साइड जब लेकर आएंगे तो वो किसमें? divide में आजएगी यहाँ पर multiply में है दोस्तों मैं इसको इस साइड लेके आ गया तो यह आपका किसमें आजएगी दोस्तों? divide में आजएगी अब दोस्तों यहाँ पे आपका इनका multiply करना है और इसका divide करना है जब आप divide करेंगे तो आएगा दोस्तों यहाँ पे आपका 63 direct divide कैसे करते हैं? वो भी देख सकते हैं आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं यहाँ पर दोस्तों यह आपका 3 से कटेगा इसको देख लेते हैं यह भी आपका 3 से कटेगा ये तीन से कटेगा आपका दो वार एक वार और जिरो वार ठीक है तीन ओके सही ये तीन से कटेगा आपका दोस्तों एक वार उसके बाद आपका जिरो वार और पांच वार ठीक है अब उसके बाद देखो दुबरा यहां पे यह आपका पांच से कटेगा ये भी आपका पांच से कटेगा ये पांच से कटेगा है दोसना है आपका चारू पंजा को आपका 20 और 42 वार ठीक है 10 और ठीक ओके यह आपका 5 से कटेगा कितना 2 वार और 21 से यह कितनी वार कटेगा दूसतों आपका 2 वार और 2 से यह कितनी वार कटेगा 6 वार और 3 वार है answer कितना ख vast आपका 63 ओकिए आपको जैसा अच्छा लगे वैसा solve करके उस तरह किस से solve करके अपने कुश्यन को आसानी से हल कीजीगा थैंक यू दोस्तों आपने इस वीडियो को देखा मैं उस प्रंदर के लिए अगली वीडियों फिर मिलते हैं तब तक के लिए बाय टाटा